Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं APOLLO HOSPITAL SHARE के ऊपर। APOLLO HOSPITAL के शेयर में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है, तो शॉर्ट टर्म में एक अच्छा तेजी इस स्टॉक में हम लोगों को 6800, 6900 के लेवल तक देखने को मिल सकता है। उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसके ऊपर डिटेल में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए बात करते हैं APOLLO HOSPITAL SHARE के ऊपर। स्टॉक में अगर देखेंगे आज ऑलमोस्ट साइडवेज ट्रेड किया, 0.87% के तेजी के साथ स्टॉक क्लोज हुआ है। लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे तो लास्ट वन मंथ में स्टॉक में हम लोगों को सवा चार परसेंट से ज़्यादा का उछाल देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब चार्ट्स के ऊपर चलते हैं, डिटेल में बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। TELEGRAM ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। TELEGRAM पे आपको जिस किसी भी स्टॉक में एक अच्छा चार्ट सेटअप देखने को मिलता है, जहां पे भी ब्रेकआउट आ सकता है, ब्रेकआउट आ चुका है, ब्रेकआउट हो रहा है या फिर ब्रेकआउट जोन रीटेस्ट हो रहा है, जिस किसी भी चार्ट में एक अच्छा चार्ट पैटर्न बन रहा है, कहीं पे मल्टी ईयर ब्रेकआउट हो रहा है, सभी टाइप्स के स्टॉक को हम लोग रेगुलर बेसिस पे शेयर करने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। तो TELEGRAM ग्रुप से जुड़ जाइए, साथ ही साथ अगर आप TWITTER पे हैं तो TWITTER हैंडल से भी जुड़ जाइए, जिससे कि आपको भी लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। इसके साथ ही अगर आप जॉब करते हैं, आप पढ़ाई करते हैं, आप बिजनेस करते हैं या कोई और काम करते हैं, आपके पास समय नहीं है मार्केट को एनालाइज करने का, या फिर जो है कम समय होने की वजह से आप अच्छे से एनालाइज कर नहीं पाते हैं और इस वजह से लॉस हो जाता है, आप कंटिन्यूअसली स्टॉक को ट्रैक नहीं कर सकते या मॉनिटर नहीं कर सकते, तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पे कि आपको स्विंग ट्रेडिंग का कॉल मिलेगा, जिससे कि आपके लिए एक पीसफुल अर्निंग होगा। क्योंकि इंट्राडे में जो है काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है, आपको हमेशा एक्टिव होना है, बट स्विंग ट्रेडिंग में ओनली आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, तो एक दिन में मुश्किल से 5 से 10 मिनट का आपको समय लगेगा, क्योंकि सारा एनालिसिस हम लोगों के साइड से किया जाएगा, कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस होगा, क्या टारगेट होगा, क्या आपका रिस्क होगा, क्या पोजीशन साइजिंग होगा, एवरीथिंग आपको डिटेल में गाइड किया जाएगा फ्रॉम एंट्री टू एग्जिट। तो सारा डिटेल जो है आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इनकेस अगर आप पास्ट परफॉर्मेंस देखना चाहते हैं तो पास्ट परफॉर्मेंस भी आपको TELEGRAM ग्रुप पे मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आप ओनली एफ एन ओ को ट्रेड करना चाहते हैं तो एफ एन ओ के प्रीमियम ग्रुप को आप फ्री ऑफ कॉस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं।
आप DEMAT ACCOUNT ओपन कर लीजिए, रेफरल लिंक दिया हुआ है, उस DEMAT ACCOUNT में एफ एन ओ को ट्रेड कीजिए। टू वीक्स एफ एन ओ को ट्रेड करने के बाद आप डिटेल शेयर कर दीजिए, आपको उस प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप जब तक उस, अ, DEMAT ACCOUNT में एफ एन ओ को ट्रेड करते रहेंगे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारा सर्विस मिलता रहेगा। तो सारा डिटेल आपको TELEGRAM ग्रुप पे मिल जाएगा, TELEGRAM ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए आ जाते हैं APOLLO HOSPITAL SHARE के ऊपर। सबसे पहले बात करते हैं वीकली बेसिस पे। वीकली बेसिस पे इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि कल जो है इस वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है और यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक एक इंपॉर्टेंट लेवल को क्रॉस करता हुआ दिख रहा है, सिक्स फाइव डबल जीरो स्टॉक इस लेवल को क्रॉस करता हुआ दिख रहा है और स्टॉक अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो फिर जो नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे रेसिस्टेंस है वो इस स्टॉक को मिलेगा six eight seven five, six eight double zero से सिक्स एट फाइव जीरो, इस रेंज को जो है हम लोग एक रेसिस्टेंस जोन मान सकते हैं। तो यहाँ पे स्टॉक के पास एक अच्छा स्पेस है, तकरीबन अगर यहाँ पे बात करेंगे तो थ्री हंड्रेड पॉइंट का एक अच्छा मूव स्टॉक कर सकता है। और इन टर्म्स ऑफ अगर हम लोग परसेंटेज की बात करेंगे तो फाइव टू सिक्स परसेंट का एक अच्छा मूव स्टॉक यहाँ पे कर सकता है। इस वजह से इस स्टॉक को जो है हम लोग स्विंग ट्रेडिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। यहाँ पे अगर इस स्टॉक में देखेंगे तो एक अच्छा डेली कैंडल जो है आज क्लोज हुआ है, ऊपर की साइड में और एक बड़ा तेजी देखने को मिल सकता है। नीचे की साइड में यहाँ पे इस स्टॉक के में हम लोग अपने एसएल को प्लेस करके रखेंगे सिक्स थ्री एट जीरो के नीचे, समवेयर अराउंड आपको इस लेवल के नीचे अगर स्टॉक निकलना स्टार्ट कर देता है सिक्स थ्री एट जीरो, सिक्स थ्री सेवन जीरो, इन सभी लेवल्स के नीचे अगर स्टॉक निकलना स्टार्ट कर देता है तो फिर हम लोग यहाँ पे एग्जिट को प्लान कर सकते हैं। नहीं तो जब तक स्टॉक इस लेवल को होल्ड कर रहा है हम लोग यहाँ पे जो है इस स्टॉक में बने रह सकते हैं। एंट्री के लिए अगर बात करेंगे तो एंट्री के लिए यहाँ पे क्लियरली जो है वन आवर के कैंडल में एक मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, जिसका कि ब्रेकआउट देखने को मिलेगा सिक्स फाइव फोर जीरो के लेवल के ऊपर। तो स्टॉक जब इस लेवल के ऊपर निकलेगा, सिक्स फाइव फोर जीरो के लेवल के ऊपर निकलेगा, उसके बाद जो है हम लोग इस स्टॉक को यहाँ पे बाई कर सकते हैं। नीचे की साइड में सिक्स थ्री एट जीरो, सिक्स फोर डबल जीरो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, यहाँ पे हम लोगों का एसएल रहेगा। ऊपर की साइड में जो है टारगेट सिक्स एट डबल जीरो, सिक्स एट फाइव जीरो का टारगेट रहेगा। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।